यहां माहौल अभी से पूरा जोश वरा है, दो बजे मैं चुरू हो रही है, साड़ी दस बजे से एंट्री शुरू होगी पर आप यहां का माहौल देख रहे हैं, यहां पे पूरा एक बाजार लग चुका है, साथी साथ में फैंस जो हैं, वो हर एक जगह से आ रहे हैं, कई लोग ऐसे हैं, जिनको टिकेट्स नहीं मिली है, सूरत, बडोदा, दुबई, हर एक जगह से लोग यहां पे आए हैं, मैं केमरमेंट को बिल्ती करोगी कि पहले यहां का माहौल दिखाए, फिर हम फैंस से भी बाते करेंगे, आप देख रहे हैं कि चीर अप करने के लिए ल इंडियन टी-शिट के साथ ही वो इंडियन टीम का चेर अप करें, कुछ लोग कहां से आए आप, मैं दुबई साया आगा, अचा दुबई से सिप मैच देखने के लिए, सिप मैच देखने के लिए, आज सूबह मैं पांच बजे पोँचा, फ्रेश अप हो और ब्रेकफस क इंडिया को बस पहले तो हन्मान जी की कातना करके मैं स्टाट होगा, हन्मान जी की सूती करेंगे, कि हमारा इंडिया जीत जाए बस, और 2011 के बाद में रोही सर्मा तब वापस लेके आजाए गर पर बस, वर्ल्ड कप घर में आना चाहिए, वर्ल्ड कप इंडिया का है, इं इंडिया से जानी नहीं देखे वर्ल कप को, इधर रखेंगे, यहीं रखेंगे, वर्ल कप को रखना है, काह से आए वाप? हम सुरत से आये, मैं आमदा वज़ेता हूँ, मेरा सारा है, मेद देखने के लिए, लेकिन हम सुबे से मेद देखने के लिए, अब ते टिकेट मिली? टिकेट नहीं मिला, अज़र, टिकेट क्यों नहीं मिल रहा है, कब से एफट कर रहे था? वो क्या है, वो ट्राप, आप पाइरत वर्ट के लिए का, तो फाइनल के वज़े से नहीं मिला टिकेट नहीं मिला टिकेट नहीं मिली तो फिर क्या करोगे? अब अभी वास तो जा रहा है वापस, अब देख लेगे यह, तीवी में देखना बढ़ेगा, क्या करेगा? लें मिल रहे तो, माल देखके गेट का वह बाहर से फोटा फोटा निकल करें, यहां से जाएगा हम लो, अभी टिकेट नहीं मिली लेकिन जोश की कमी नहीं है, जी, आज जब इंडियन टीम यहां पे आएगी, मतलब पैविलिंग में आएगी, तब भी आतिश बाजी का एक प्रोग्राम होगा, सिंगर्स भी यहां पे मौजुन दोंगे, बड़े-बड़े वीवी आईपी इस भी आ रहे हैं, पीम जरेंदर मोदी के, साथ साथ, रिलाइंस ग्रूप के जो ओनर है, नीता अमानी और उनके परिवार है, वो भी इदर आ रहे हैं, साथ मी लक्ष्मी मिक्तल जो बिसनस पर होले सब कोई चाहते हैं कि जो वर्ल्ड कप है, वो इंडिया से भार नहीं जाए, उसले वाले इदर मैच के लिए आए हैं, पर वो विदाउट ट्रॉफी जाने चाहिए, ट्रॉफी इदर ही रहेगी जी